नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। सबसे इंपॉर्टेंट एक अपडेट आपके लिए आया है यूपीपीएससी आयोग की आर ओ आर ओ 2023 की, यानी कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी 2023 की वैकेंसी का नोटिफिकेशन बहुत जल्द देखने को मिल सकता है आपको इसी वीक में, करीबन आठ दस अक्टूबर तक आ सकता है, ठीक है। और 9 अक्टूबर से हमारा आर ओ आर ओ का नया बैच चालू हो रहा है, आप उसको ज्वाइन करके पूरी तैयारी कीजिएगा कर सकते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। एक इंपॉर्टेंट न्यूज ये है कि भाई आर ओ आर ओ में number of post, R O A R O की नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो काफी ज्यादा बढ़ सकती है। हालाँकि अधियाचन अभी 181 पे ही आएगा, लेकिन कई सारे डिपार्टमेंट से कई सारे आर ओ और ए आर ओ, मेरे खुद के कई सारे जो है स्टूडेंट रहे हैं जो उनके कई और जगह सिलेक्शन हो गए हैं, तो काफ़ी सारे वो, अ, अ, पोस्ट खाली हुई हैं और पहले के भी जो थी तो और नए अधियाचन आए हैं। तो रूल ये होता है कि प्री के रिजल्ट तक ये सारी वैकेंसी जितनी भी आ सकती हैं अधियाचन उसको उसी में जोड़ देते हैं, ठीक है। जैसे पीसीएस 2022 में देखिए आप 173 पोस्ट आई थी, लेकिन भाई साहब इसमें अब 254 पोस्ट हो चुकी हैं। यूपी पीसीएस 2022 का जो एग्जाम हुआ था, पीसीएस में पहले कितनी आई थी, 173 आई थी, तो ट्रोल कर रहे थे आप लोग। अब फाइनली वन टू फिफ्टी फोर हो चुकी हैं, तो मतलब इसमें भी 181 से ये आंकड़ा जो है मेरे हिसाब से ढाई तीन सौ तक जा सकता है आराम से। तो ये वाली हैं भैया तैयारी में कमर कस लो बिल्कुल। आर ओ आर ओ की यूपी पीसीएस की सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन वाली तैयारी करनी है तो सिर्फ और सिर्फ study for civil services को फॉलो करें, बाकी अगर कुछ मटर गश्ती करनी है तो इधर उधर घूमते रहो। अच्छा, पीसीएस 2022 का भाई मेंस एग्जाम हो चुका है, उसकी एनालिसिस यही है कि भैया इस बार जो है जीएस 5 और 6 इंट्रोड्यूस किया गया था, ऑप्शनल को भगा दिया गया है। ऑप्शनल को जब हम लोग, जब आयोग ने जो है भगा दिया तो इसका सिंपल मतलब यह है कि जो स्केलिंग वाले विवाद होते थे, साइंस साइड के स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा नंबर मिल जाते थे, लोग केमिस्ट्री और मैथ्स में 400 में 450 ले आते थे, 450 नहीं मतलब अतिशयोक्ति वाली बात है, लेकिन हाँ 370 380 तक आ जाते थे, लेकिन आर्ट साइड के कभी भी नहीं आ पाए और आर्ट साइड के स्टूडेंट के साथ हमेशा नाइंसाफी हुई है। फाइनली 2023 वाला पीसीएस का मेंस ये एक ऐसा एग्जाम बनेगा, एग्जाम्पल है ये, इसमें पूरा फॉर्मेट सभी के लिए सेम है, जो परफॉर्म करेगा वो बनेगा भाई SDM DSP भौकाली पोस्ट पे। तो ये है मैसेज आयोग का क्लियर। <coughs> अच्छा, इसमें, अ, मेंस दिया था तीन हजार आठ सौ बावन लोगों ने, 94% अटेंडेंस रही। ऐसे भी जो है बुद्धिमान और महान लोग होते हैं जो पीसीएस का प्री होने के बाद मेंस का एग्जाम नहीं देते हैं 6%। हालाँकि इसमें ऐसी वाली बात नहीं है, कई सारे स्टूडेंट के साथ नाइंसाफी हुई, करीबन 150 से ज्यादा लोगों को मेंस देने का मौका ही नहीं दिया है आयोग ने। सारी चीजें हैं, जरा सी त्रुटि के कारण, टेक्निकल जो है एरर के कारण आप लोगों ने उन स्टूडेंट का एक साल वेस्ट किया है आयोग की वजह से।
आयोग ने कई सारे छात्रों का जीवन ऐसे बर्बाद तो किया है, ये बात तो है। कौ-, कौन में से कुछ ऐसे भी हों जिनका एज का लास्ट अटेम्प्ट हो, अब तो उनका करियर खत्म। उस तरह से देखा जाए तो हालांकि जीवन कभी खत्म नहीं होता है, जीवन I S P C S S D M से बहुत बड़ा है। <clears throat> कोई अगर तैयारी कर भी लेता है ना तो इसका ये मतलब नहीं है कि भाई एक, एक स्टूडेंट का मेरे पास मैसेज आया था कि सर मैं सात साल से तैयारी कर रहा हूँ, मेरा कहीं नहीं हो रहा है, मैंने सक्सेसफुली अपने सात साल वेस्ट करे हैं। देखो वेस्ट तो तब होंगे जब तुम मानोगे, अगर तुम अपने को ही वेस्ट कूड़ा करकट मानते हो तो भाई मानते रहो, तो फिर तो तुम धरती पे फिर वो वेस्ट हो। अदरवाइज अगर लॉजिकल देखो तो अगर आप तैयारी करते हैं चार पाँच छः साल तक तो आप कम से कम ये चीज़ें तो सीख जाते हैं, बेसिक सीख जाते हैं, जीएस आपकी मजबूत हो जाती है, करंट पे पकड़ होती है। किसी भी नॉर्मल कैलिबर वाले आदमी से आप बात करोगे तो आप हमेशा अपने को ठीक ठाक पाओगे, लेकिन इससे पैसा नहीं मिलता है, उसके लिए फिर थोड़ा रिस्क लेनी पड़ेगी। अपॉर्चुनिटीज बहुत ज़्यादा हैं। जो, जो है मान लीजिए यूपीएससी का अटेम्प्ट खत्म हुआ तो भाई पीसीएस दो, पीसीएस का खत्म हुआ तो कहीं और कोचिंग में ट्राई करो। आजकल इतनी ऑनलाइन इंडस्ट्री है, एडुकेशन है, यूनिकॉर्न्स हैं, इतना सारा क्या क्या है, आदमी क्या नहीं कर सकता है अगर घर बैठे चाहे। यूट्यूब है, फेसबुक है, इतने सारे माध्यम है यार, ठीक है। तो खैर जो भी बात है भाई, पीसीएस, यूपी पीसीएस 2022 के मेंस में कुल मिला के 3620 स्टूडेंट बैठे थे, करीबन 94% अटेंडेंस रही। अच्छा, इसका कट ऑफ का क्या होगा? कई लोग के मैसेज आए थे कि भाई क्या क्या हो सकता है कट ऑफ में। अब देखिए इसके लिए बहुत सारे फैक्टर हैं कट ऑफ के। एक तो ये कि नंबर ऑफ पोस्ट जो है पिछली बार से थोड़ी सी कमी है, क्योंकि दो सौ चौवन है पिछली बार तीन सौ बयासी के आसपास थी कुछ। <coughs> तो एक तो पोस्ट कम है, ठीक। दूसरी बात यह है कि भाई इस बार स्केलिंग खत्म हो गई है, तो जो साइंस साइड वालों को एक्स्ट्रा एडवांटेज, जबरदस्ती का एडवांटेज मिलता था, वो बंद हो जाएगा। अब आर्ट साइड वाले और साइंस साइड वाले सारे एक बराबर फेयर एग्जाम हुआ है भाई सबके लिए कि जो यहाँ पेपर है उसमें परफॉर्म करो, उसमें जो बढ़िया करेगा वो ले जाएगा। लेकिन स्केलिंग ना होने की वजह से मेरे हिसाब से थोड़ा सा कट ऑफ गिरने के चांसेस जरूर हैं। आ, लेकिन अब ये भाई पोस्ट नंबर ऑफ पोस्ट कम है तो इसके हिसाब से शायद थोड़ा बहुत बढ़ भी जाए, लेकिन ओवरऑल मुझे लगता है कि थोड़ा सा जो है कट ऑफ पिछले से कम जाएगा। बाकी तो भाई अब पहली बार जब ये आयोग चेक करेगा जीएस पाँच छः के, क्योंकि जीएस पाँच छः के जो पेपर थे, देखिए पहली बात तो जीएस पाँच छः के पेपर कंप्लीटली पूरे के पूरे study for civil services से आप कर सकते थे अगर आपने हमारी तीन प्लेलिस्ट फॉलो करी होती। जो हम जब अब जीएस पाँच छः इंट्रोड्यूस हुआ था तो मैंने वादा किया था कि पूरा करवाएंगे study for civil services channel में, और पूरा वादा किया। जीएस पाँच छः की प्रिपरेशन की पूरी प्लेलिस्ट बनी है, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की पूरी प्लेलिस्ट बनी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जीएस पाँच छः के, क्योंकि वन टू थ्री में पहले पूछे थे तो उसकी प्लेलिस्ट बनी है। अगर ये तीन भी करा और साथ में यूपी का current monthly study for civil services का पढ़ते रहे हो आप, यूपी बजट का आपने पढ़ा होगा पापा वीडियो, इतना करके गए होगे तो आराम से पेपर करके आओगे, क्योंकि बड़ा फैक्चुअल था, फैक्ट्स लिखने थे उसमें। जीएस पाँच में भाई ज्यादा से ज्यादा किसी जीएस पेपर में कितने नंबर मिलेंगे, सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ चौबीस तक मैंने देखे हैं, इससे ज्यादा नहीं देखे हैं। एक सौ पच्चीस मतलब एक सौ बीस की रेंज में मैंने देखे हैं, उससे ज्यादा नहीं जा सकता है। तो इस लिहाज से थोड़ा सा कट ऑफ मेरे हिसाब से कम होना चाहिए, ये चीजें हैं। बाकी भाई 2024 के लिए कंप्लीट प्री प्लस मेंस की शुरुआत से सिलेक्शन तक की तैयारी के लिए हमारे बैचेस चल रहे हैं। तुरंत आप हमारे नंबर पे कॉल करके eight five six four double eight zero five three zero Nine six nine six zero six six zero eight nine seven five two three eight six four four five five, इन तीनों नंबर पर कॉल या WhatsApp करके तुरंत ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, सारी इंफॉर्मेशन सुन ली, चलो जाओ खेलो।